तो आज हम चलते हैं दा मेट्रोपॉलिटन म्यूजियम ओफ आर्ट नियॉयॉक सिटी में है इसके बारवे मैं आपको कुछ बताती हूं आगे चलके सुनते हैं विसको बनाने का में परपस था के नकरच किया जाए Study of Fine Arts को और दूसरी फिल्ड में रिस्पेक्टिवली इसकी अप्लिकेशन को भी इन्हेंस किया जाए तो इसके अंदर जितने भी आपको सब चीज़ें देखने को मिलती हैं बहासियते स्टूरेंट एक इंसान बहुत कुछ सीखता है The museum's collection spans 5,000 years of world culture from prehistory to the present and from every part of the globe. COVID की इंपक्ट की वजा से 2020 में विसितर की तादाद काफी काम हो गई जो के 11,24,769 लोगों पर मुश्टमिल है जबके अगर देखा जाए तो 2019 में जबके COVID नहीं था अभी तब 64,549,548 लोगों ने विजिट किया था COVID की विजासे मुकमल तोर पर इसको पहली दफ़ा long term based पे बंद किया गया था मार्च 2020 में और अब इसको gradually open किया गया है हलांके इसको open किया गया है लेकिन जो libraries हैं हर department की एक अपनी एक अलग library है यानि बेशुमार libraries हैं वो काफी अर्से तक बंद रही थी और अब gradually उनको भी खोला जा रहा है क्योंकि यहां पर research के काफी students भी आते हैं the metropolitan museum of art which is known by the MET maintains extensive holdings of African, Asian, Oceanian, Byzantine and Islamic art जी हां Islamic art के भी यहां पर काफी नमूने पाई जाते हैं जो आगे चल कर कुछ तासावीर में देखेंगे भी इस museum में हर तरह की collection है जिसमें musical instruments के इलावा costumes और दूसरी accessories जो के antique weapons और armors की तरह से हैं वो भी शामिल हैं जो दुनिया के तमाम कोनों से यहां पर लाके नमाईश के लिए रखी गई हैं जाते हैं Metropolitan Museums collection consists of work of art from classical antiquity and ancient Egypt paintings and sculptures from nearly all the European masters and an extensive collection of American and modern art दुनिया के तमाम कोनों से यहां पर आपको हर तरह की वो चीज़ नजर आएगी यो एक तारीख में नमाया नाम रखती है जिसकी एहमियत से इंकार भी नहीं किया जा सकता आपको कर दो पर आपको किया जा। झाल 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 झाल